Solo friends, welcome back to in this video. So देखो फ्रेंड्स, यार बहुत स्टूडेंट आप में से ऐसे परेशान हो रहे हो कि मेरा 160 नंबर है, मेरा 140 नंबर है, मेरा 150 नंबर है या फिर मेरा 170 नंबर है, तो क्या मेरा एडमिशन हो जाएगा या फिर नहीं होगा। देखो फ्रेंड्स, ये जो कट ऑफ है ये फर्स्ट शिफ्ट कट ऑफ है, ठीक है। देखो फ्रेंड्स, फर्स्ट शिफ्ट में किसी किसी कोर्स में 3 राउंड तक है, किसी में 2 राउंड तक है एंड किसी में 4 राउंड तक है। देखो राउंड वो होता है फ्रेंड्स जो एक दिन में, मतलब जैसे एक कट ऑफ आ गया एक सौ चौरानबे तो वो हो गया एक राउंड, अगर 190 आ गया तो वो हो गया सेकेंड राउंड। लेकिन ये फ्रेंड्स अगर एक साथ आ जाता है तो उसे शिफ्ट बोलते हैं। तो ये जो फर्स्ट शिफ्ट आई है इसकी कट ऑफ फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा हाई है। देखो अभी सेकेंड शिफ्ट भी आएगी, हो सकता है थर्ड शिफ्ट आए जिसमें फ्रेंड्स आपका राउंड 10 से 12 तक हो सकता है, ठीक है। तो अभी मैं बताने वाला हूं कि आप देखो फ्रेंड्स बिल्कुल भी परेशान मत हो कि मेरा इतना नंबर है तो मेरा एडमिशन नहीं होगा या फिर होगा कि नहीं होगा। आप बहुत परेशान हो, आप कमेंट भी लगातार कर रहे हो टेलीग्राम पर एंड कमेंट बॉक्स में भी कि मेरा 190 नंबर है तो क्या मेरा एडमिशन होगा या फिर नहीं होगा। अभी मैं बताने वाला हूँ। एंड इसके पहले भी मैंने बताया था कि 100 से 150 नंबर वाले क्या करें। तो देखो फ्रेंड्स, तब भी आप लोगों का डाउट आई होप क्लियर हो गया होगा, लेकिन अगर नहीं क्लियर हुआ है तो मैं फिर से आपको अच्छे से भी बताने वाला हूँ, ठीक है। देखो अगर मैं यहाँ पर बात करें फ्रेंड्स, अभी तो काउंसलिंग का, तो काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है बीएससी बायोलॉजी की एंड शायद से बीएससी मैथ की भी एंड बीकॉम की भी स्टार्ट हो गई है। 28 तारीख से बीए का स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें फ्रेंड्स वही स्टूडेंट काउंसलिंग करा पाएंगे बीए में अभी 28 तारीख को, जिनका 200 नंबर या फिर इससे ज़्यादा है, ठीक है। एंड एसटी तो जो सभी कैंडिडेट जो केवल और केवल अपेयर्ड हुए हैं, अपेयर्ड अब फ्रेंड्स वहाँ पर जितना मिनिमम क्राइटेरिया दिया होगा वो। एंड 29 नवंबर को तो 200 एंड अबव एंड 30 नवंबर को एक सौ चौरानबे। तो देखो यहाँ पर बहुत स्टूडेंट पूछ रहे थे कि एक सौ चौरानबे या फिर एक सौ चौरानबे या फिर इससे ज़्यादा है तो किस कैटेगरी में कराएं। तो देखो फ्रेंड्स, ये कैटेगरी आपका जो है वही आपको कराना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप कैटेगरी चेंज करवा दो। आप देखो फ्रेंड्स, वैसे चेंज भी नहीं होगी, अगर आप ओबीसी हो तो प्लीज़ ही कराना है, ठीक है। ऐसा नहीं है आप, अ, मतलब सीट के चक्कर में आप अपना एस, एस सी करा दो कि सीट मुझे मिल जाए, ऐसा बिल्कुल भी कभी भी मत करना, वरना आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो प्लीज़ एंड यार ये जो नोट है ना ये आप स्किप कर देते हो, इसलिए आप, अ, समस्या में फंस जाते हो। यहाँ पर ये दिया है फ्रेंड्स कि अभी ये फ्रेंड्स सीट अभी फिल नहीं होगी इसके हिसाब से, क्योंकि अगर देखो ये ऐसा नहीं कह रहा है कि सीट फिल नहीं होगी, ये कह रहा है कि अगर सीट आपकी बच जाती है तो अभी और कट ऑफ कम जाएगी। देखो यार, basis of merit and availability of seat, तो सीट के जितना भी अवेलेबल रहेगा उसी के हिसाब से भी और कट ऑफ कम जाएगी। तो अभी तो 190 है ये फ्रेंड्स, 100 आपका मतलब मैं क्या लिख रहा हूँ, 100 ये फ्रेंड्स 60 तक चला जा सकता है, ठीक है, 60 या फिर 64 तक जा सकता है कट ऑफ प्रीवियस ईयर के हिसाब से। अगर यहाँ पर कंपैरिजन करोगे तो इतना जा सकता है, ठीक है। तो बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा। एंड बीएससी जो अभी BSc biology and BSc mathematics के स्टूडेंट हैं वो भी परेशान मत होइए। उनका फ्रेंड्स अभी बीएससी बायोलॉजी का तो शायद से अभी फर्स्ट शिफ्ट का तो कंप्लीट हो गया, ठीक है। कितने तारीख तक था? हाँ छब्बीस मतलब पच्चीस तारीख को ही था, तो ये कंप्लीट हो गया है। अभी देखो फ्रेंड्स, अगर बीएससी बायोलॉजी का कोई भी स्टूडेंट है एक सौ चौंसठ नंबर ओबीसी कैटेगरी का, तो ये भी बहुत कम होगा, ठीक है, 140 या फिर 130 भी हो सकता है। तो बिल्कुल भी आप परेशान मत होइए, अगर आपका 130-40 है तो आपका भी एडमिशन हो सकता है अभी के हिसाब से। और सीट अभी ऐसा तो नहीं बताएं कि सीट इतनी बची है, अगर सीट बता देते इतनी बची है तो शायद से थोड़ा बहुत और गेस अच्छा हो जाता। अगर यहाँ पर बात करें फ्रेंड्स हम बीएससी मैथ की, तो कल शायद से ये कंप्लीट होगा, ठीक है। इसके बाद अभी जब सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा बीए वाला का, फिर सेकंड शिफ्ट कट ऑफ आएगी। देखो यहाँ पर एक सौ चौहत्तर एंड एक सौ चौरासी, तो यहाँ पर फ्रेंड्स अभी कैटेगरी वाइज नहीं दिया गया है, यहाँ केवल और केवल ऑल कैटेगरी भी दिया गया है, ठीक है। तो अभी ये बीएससी मैथ का जो है ये कट ऑफ बहुत कम जाने वाला है, 150 या फिर 140 या फिर 160 ऐसे हो सकती है, ठीक है। एंड बीकॉम की तो ऑलरेडी कम गई ही है कट ऑफ, आप यहाँ पर देख सकते हो बीकॉम की ऑलरेडी बहुत ही कम गई है कट ऑफ, ठीक है। तो अभी ये और कम जाएगी। अगर देखो फ्रेंड्स बीकॉम में आप एडमिशन लेना चाहते हो तो 130 या फिर 140 है तो आपका 100% एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। अगर 140 है तो पक्का हो जाएगा अभी, लेकिन यहाँ पर यार पता चल जाए कि सीट बची है या फिर नहीं बची है, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। एंड इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा एंड इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन भी आपको टेलीग्राम पर ही मिलता है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। प्लीज़ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, Improve Study Math 2 and group भी ज्वाइन कर लीजिए जहां आपस में आप बात कर सकते हो, ठीक है। एंड बी एल एल बी का भी आ गया है शेड्यूल, तो मैंने अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दिया है, उसे भी देख लेना। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।